राहूल जी किसी और की नहीं कम से कम इटली के प्राइमिस्टर उनके नेताओं की तो सुन लेते हैं पैगसिस पे राहूल गांदी जी क्या मजबूरी थी कि उन्हें अपना मुबाइल फोन जमा नहीं करवाया ये नफरत राहूल गांदी जी की परधान मंत्री के खिलाब तो हो सकती है लेकिन देश को बदनाम करने की ये साजिश बार बार जो विदेशी धर्ती से होती है कभी विदेशी दोस्तों के माध्यम से होती है ये अपने आप में प्रशंचिन खड़ा करता है कि कॉंग्रेस का अजंडा क्या है कल के नतीजे दिखाते हैं कि कॉंग्रेस का सूपड़ा साफ फिर एक बार हुआ है और ये रोने धोने का काम राहूल गांदी जीब विदेशी धर्ती पे फिर एक बार कर रहे है नतीजे क्या आएंगे उनको पता था और ये पेगसिस कहीं और नहीं उनके दिलों दिमाग पर बैठा हुआ है दुनिया भर में मोदी जी के ब्रती जो सम्मान बड़ा है जो भारत का मान सम्मान बड़ा है मोदी जी के नेततब में है वो आज कोई और नहीं दुनिया भर के बड़े बड़े नेता कह रहे है राहुल जी किसी और की नहीं कम से कम इटली के प्राइम मिस्टर उनके नेताओं की तो सुन लेते हैं क्या कहा इटली के प्राइम निस्टर में ये कहा कि दुनिया भर में मोदी जी को जितना प्यार मिलता है जो एक लोग प्रिय नेता के रूप में वो उभरे हैं आज वो एक मेजर लीडर एक बड़े नेता के रूप में उनको सविकारा है ये शायद राहूल गांदी जी और कॉंग्रेस पार्टी सविकार नहीं कर पाए ना वो लोगों का मैंडेट सविकार कर पाए एक के बाद दूसरी हार को शायद राहूल गांदी सविकार नहीं कर पाए और यह जो कल के नतीजे तो अपने आप दिखाते हैं कि कैसे लोगों ने बार बार नरेंद्र मोदी जी पे अपना विश्वास व्यक्त किया है पैगस इस पे राहूल गांदी जी की क्या मजबूरी थी कि उन्हें अपना मुबाइल फोन जमा नहीं करवाया और वो नेता जो भ्रष्टाचार के चलते बेल पर है ऐसा क्या था उनके मुबाइल फोन पे जो उनको अपना छिपाने एक की दुरूरत थी वो और अन्य नेताओं ने अपना मुबाइल फोन क्यो जमा नहीं करवाया बार बार जूट बोलना विदेशी धर्ती का इस्तमाल करना विदेशी दोस्तों का विदेशी दंसियों का इस्तमाल करना ये आदत सी बन गई है और भारत को बदनाम करने की आदत बन गई ये नफरत राहूल गांदी जी की परधान मंत्री के खिलाब तो हो सकती है लेकिन देश को बदनाम करने की ये साजिश बार बार जो विदेशी धर्ती से होती है कभी विदेशी दोस्तों के माध्यम से होती है ये अपने आप में प्रशन चिन खड़ा करता है कि कॉंग्रेस का अजंडा क्या है